कैंसर एक घातक और जानलेवा बिमारी है जहां पर सेल्स अनियंतरित रूप से बढ़ने लगती है इसके कई प्रकार होते हैं और ये आम तोर पर जिस स्थान पर होता है उसे उसी के नाम से जाना जाता है उनहीं में से एक है ब्लड कैंसर जिसे खून का कैंसर या ब्लड कैंसर भी कहा जाता है कैंसर एक ऐसी बिमारी है जिसमें शरीर के अंदर की सेल्स असामान रूप से बढ़ने लगती हैं यदि समय रहते इसके लक्षणों की पहचान कर ली जाए तो इसे पहले स्टेज में ही इलाज करके ठीक किया जा सकता है। बलड कैंसर क्या होता है? बलड कैंसर को लिउकेमिया के नाम से भी जाना जाता है। ये बलड में मौझूद वाइट बलड सेल्स को प्रभावित करता है। लिउकेमिया में बोन मैरो असमान ने वाइट बलड सेल्स को बहुत जादा संख्या में बनाती है। जिन हैं लिउकेमिया सेल्स कहा जाता है। ब्लड में cancer युक्त सेल्स की संख्या ज़ादा बढ़ने के कारण red blood cells, white blood cells और platelets को बढ़ने के लिए पर्याप्त जगह नहीं मिल पाती है ये सामान्ने cells की तुलना में ज़्यादा तेजी से बढ़ते हैं और इनका विकास रुकता नहीं है इसके बाद खून में healthy blood cells की कमी के कारण शरीर असमान ने तरीके से काम नहीं कर पाता है और कई सारी स्वास्ते समस्याएं उत्पन्न होने लगती हैं Blood cancer के कई प्रकार होते हैं और उनके प्रकार के आधार पर लक्षन भी भिन्न हो सकते हैं Blood cancer कितने प्रकार के होते हैं? जो infection से लड़ने में असमर्त होते हैं Leukemia को चार भागों में बाटा गया है Acute lymphocytic leukemia, Acute myloid leukemia, Chronic lymphocytic leukemia, Chronic myloid leukemia Number 2, lymphoma Lymphoma blood cancer lymph system को प्रभावित करती है जो नसों का एक network होता है जिसमें lymph nodes, spleen और thymus gland मौजूद होती है Number 3, myeloma ये cancer bone marrow की plasma cells को प्रभावित करता है जिसमें हड़ी, blood और kidney को नुकसान पहुचाती है Blood cancer के लक्षण क्या है? Blood cancer के कारण असमान ब्लड cells की तुलना में सामान ब्लड cells की कमी हो जाती है जिसके कारण शरीर में कई तरह के लक्षण नजर आने लगते है Blood cancer की पहचान उसके लक्षणों से की जाती है तो आईए जानते हैं Blood cancer के लक्षण क्या है? जैसे लगातार बुखार का बने रहना हड्डियों में दर्द रहना नाक, मसूडे या मलाशे से लगातार bleeding की समस्या रात को सोते वक्त पसीना आना महिलाओं में periods के दौरान भारी bleeding होना भूख नहीं लगना वजन कम होना रात को सोते वक्त पसीना ज्यादा आना बिना कुछ किये ज्यादा थकान महसूस होना गला, कमर या हाथ के नीचे गाठ बनना या ग्रंथी में सूजन होना आदि प्रकार के लक्षण हो सकते हैं Blood cancer के कारण क्या है? विशे शग्यों के आधार पर अभी तक Blood Cancer के कोई ठोस कारणों का पता नहीं चला है कुछ चीजों के सेवन से Blood Cancer होने की संभावना बढ़ जाती है इसके अलावा कुछ खास तरह के Chemicals या Radiations के संपर्क में आने से भी Blood Cancer का खत्रा हो सकता है जैसे Benzene Blood Cancer की आशंका को बढ़ा देता है Blood Cancer के कितने स्टेज होते हैं Blood Cancer को चार स्टेजों में बाटा गया है Stage No.1 Limphosites की संख्या में अचानक व्रधी के कारण lymph nodes भी बढ़ जाते हैं ये दूसरों की तुलना में बहुत कम खतरनाक होते हैं और इनका इलाज पूरी तरह से किया जा सकता है Stage 2 Blood Cancer के दूसरे चरण में स्प्लीन, लिवर और लिंफ नोट्स बढ़ जाते हैं ये जरूरी नहीं है कि सभी अंग एक साथ ही प्रभावित हो लेकिन निश्चित रूप से इन में से एक अंग प्रभावित होते हैं कैंसर इन अंगों पर धीरे धीरे अटैक करता है Stage 3 Blood Cancer के इस स्टेज में पेशेंट अनीमिया से ग्रसित हो जाता है और स्प्लीन, लिवर और लिंफ नोट्स कैंसर से प्रभावित होने लगते हैं तीसरे स्टेज में दो या दो से ज़्यादा अंग प्रभावित होते हैं Stage 4 ये कैंसर की आखरी स्टेज होती है जहां शरीर पर कैंसर का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है और ये बहुत जोखिम वाला भी होता है इस स्टेज में पेशेंट के मौत की संभावना ज्यादा बढ़ जाती है इसमें बलड प्लेटलेट्स बहुत तेजी से गिरने लगते हैं और फेफ़डों के साथ साथ कई अंग कैंसर से प्रभावित होने लगते हैं बलड कैंसर में क्या खाना चाहिए जितना हो सके और्गैनिक फलों का इस्तेमाल करें अपने डाइट में प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट्स, डेरी प्रोडक्ट्स, फल और सबजियों को शामिल करें वसा मुक्त पदार्थों का सेवन करें डी हाइडरेशन से बचने के लिए ज्यादा से ज्यादा मातरा में तरल पदार्थों का इस्तेमाल करें फल और सबजियां जिसमें विटामिन्स, खनिज, एंटी आक्सिडेंट्स, इत्यादी के हाई सोर्स होते हैं और कैंसर कोशिकाओं से लड़ने में प्रभावी होते हैं उनको डाइट में शामिल करें ऐसे में पेट की जलन और कबज की समस्याओं से बचने के लिए अपने डाइट में फाइबर की मातरा को बढ़ाएं आसानी से खाय जाने वाले फलो का सेवन करें क्या ब्लड कैंसर का इलाज संभव है या नहीं आज के समय में मेडिकल साइन्स इतना आगे बढ़ गया है कि लगबग हर तरह के कैंसर का इलाज संभव है लेकिन जरूरी है समय पर कैंसर के बारे में पता लगना यदि सही समय पर कैंसर के बारे में पता चल जाता है तो इसके इलाज की सफलता की दर बढ़ जाती है So friends, मैं उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने friends के साथ शेयर कीजिए Thanks for watching this video